प्रिशिंट 13, integration of cot square x dx, इसका हमें मान ग्याद करना है, अब तिरकोन विती से हम जानते हैं कि 1 प्लस cot square theta बराबर होता है, cosec square theta, पर्था, cot square theta का मान, गुफ़ा है, cosec square theta minus 1, तो हम इस cot square x को क्या लिख सकते हैं, cosec square x minus 1, तो दिया गया integration, आई बराबर हो गया, integral cosec square x minus 1 dx के बराबर, अब यह हमारा मानक समागलन है, integration of cosec square x dx, यह क्या होता है, यह होता है, माइनस cot x, माइनस x, क्योंकि 1 dx होता है x, तो माइनस x, प्लस c, c समागलन का अचयर है, हमने cot square x को लिख दिया, cosec square x minus 1, cosec square x का समागलन हो गया, माइनस cot x, माइनस 1 dx का हो गया, माइनस x, प्लस c, जो की समागलन का अचयर है, चौद्वा प्रशन देखें, integration of dx बटे अंडर रूट, एक प्लस x, माइनस अंडर रूट x, यहां हमें परिमे करन करना होगा, तो आई बराबर क्या हो गया, integral, एक बटा अंडर रूट, एक प्लस x, माइनस अंडर रूट x, इन्टू, अब परिमे करना हमें किस से करना है, यहां माइनस है, तो प्लस की संग्या से करना है, अंडर रूट, एक प्लस x, प्लस अंडर रूट x, इससे गुणा कर दिया, और अंडर रूट एक प्लस अंडर रूट x, इससे हमने भाग लगा दिया, हमने परिमे करना कर दिया, तो अंश में तो हमें क्या मिल गया अंश में तो हमें मिल गया अंडर रूट एक प्लस एक्स प्लस अंडर रूट एक्स और हर में हमने सूत्र का प्रियोग किया a-b इंटो a-b बराबर होता है a-square-b-square अर था यह हो गया एक प्लस एक्स अंडर रूट एक प्लस एक्स का होली स्क्वार तो हो गया a-b-square-b-square-a-x-dx इस प्रकार से हमने प्राप्ट किया x से x केंजल हो गया तो अब क्या बज़ गया है अंडर रूट एक प्लस x प्लस अंडर रूट एक्स-dx under roots से अभी पार एक बटा दो है तो यहाँ पहला पद हो गया integral 1 plus x की पार 1 बटा दो dx इस प्रकार से हो गया plus दूसरा हो गया integration x की पावर 1 बटा 2 dx दूसरा पद हमारा क्या हो गया integration x की पावर 1 बटा 2 dx अब ये x की पावर n का रूप है तो integration x की पावर n का क्या होता है x की पावर n प्लस 1 बटे n प्लस 1 तो ये हो गया 1 प्लस x की पावर 1 बटा 2 प्लस 1 बटे 1 बटा 2 प्लस 1 प्लस दूसरे पत के लिए x की पावर 1 बटा 2 प्लस 1 बटे 1 बटा 2 प्लस 1 प्लस C, C समा कलन का आचार है 1 बटा 2 प्लस 1 होता है 3 बटा 2 यहां भाग लग रहा है जब यह सरल करेंगे तो यह 3 बटा 2 क्या बन जाएगा 2 बटा 3 हो गया मान 2 बटा 3 इंदू 1 प्लस X की पावर 3 बटा 2 प्लस उन्हें यह है 3 बटा 2 मान क्या हो जाएगा सरल करने से 2 बटा 3 2 बटा 3 X की पावर 3 बटा 2 प्लस यह हमारा अभिष्ट समा कलन का मान है